नमस्कार बच्चों, आज जो हम विषय लेकर आए हैं वो है फसल चक्र की बातें। ये फसल चक्र क्या है? हमारे साथ सर्वेश भैया हैं, वो जानकारी देंगे कि फसल चक्र क्या है। हाँ तो सर्वेश भैया बताइए।
प्यारे बच्चों, हमारे पूर्वजों ने बहुत सोच विचार के बाद और अनुभव के आधार पर यह सोचा कि हम अपने खेतों में कब क्या बोएँ जो अच्छी फसल हो और उसका लाभ सभी को प्राप्त हो सके।
जी। जी।
जी।
क्योंकि जब अच्छी फसल प्राप्त होगी तभी हम लोग कुछ अच्छे से खा पाएँगे और प्रगति की ओर अग्रसर होंगे
जी।
जी।
और हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। तो इन्हीं सबको देखते हुए फसल चक्र का निर्माण किया गया, जिसमें किसी एक खेत में निश्चित समय में कौन सी फसल बोनी है और उसको कब काटना है, इसका निर्धारण उसके अंतर्गत किया गया। तो इसमें तीन भागों में इसको बांटा गया, खरीफ, रबी और जायद।
खरीफ, रबी और जायद।
जी, इन तीन में खरीफ को हम लोग पहले लेते हैं।
जी। जी।
खरीफ वर्षा ऋतु के प्रारंभ में, इसका मतलब हुआ कि हाँ, जुलाई अगस्त के प्रारंभ में इसको बोया जाता है और इसके बाद इसको हम लोग शीत ऋतु के प्रारंभ में काटते हैं, मतलब कि अक्टूबर नवंबर के आसपास।
जुलाई के आसपास। जी। जी। जी।
तो ये चूंकि इस समय बरसात का मौसम रहता है तो ऐसी फसलें इसमें बोई जाती हैं जिनको वर्षा की आवश्यकता होती है, जैसे धान, ज्वार,
जी। धान,
ज्वार।
बाजरा, मूंग, उड़द और मक्का।
जी। अच्छा।
मक्का तो आप लोगों को बहुत अच्छा लगता होगा, कॉर्नफ्लेक्स वगैरह बच्चों को बहुत
हाँ।
हम्म हम्म।
अच्छा लगता है। और उस
भुट्टा।
हाँ, भुट्टा।
जी।
तो ये फसलें खरीफ में होती हैं, क्योंकि उस समय जो ये फसलें हैं इनको पानी ज़्यादा चाहिए, जैसे धान है
धान को पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है।
जी, इनको पानी की आवश्यकता ज़्यादा होती है और इसको एक काफ़ी समय तक धान को पानी में ही, बल्कि रोपाई भी धान की पानी में ही की जाती है।
जी। जी। पानी में ही होती है। जी।
जी।
तो हमारे पूर्वजों ने सोचा कि इस समय इसको उपयुक्त रहेगा लगाना धान को।
ऐसी फसलें बोई जाएं जो पानी में होती हो या पानी जिनकी जिनके लिए प्रचुर मात्रा में पानी मिल जाता हो।
हाँ हाँ हाँ, तो वो किस मौसम में हो सकता है?
जी।
वो बरसात के मौसम में हो सकता है।
बरसात के मौसम में होता है।
तो इनको बरसात के मौसम में बोया गया और शीत ऋतु के प्रारंभ में काट लिया गया।
काट लिया गया।
इसके बाद दूसरा नंबर आता है रबी की फसल का।
रबी की फसल।
जी, तो ये शीत ऋतु के प्रारंभ में इनको हम लोग बोते हैं और ग्रीष्म ऋतु के प्रारंभ में काट लेते हैं।
जी। अच्छा, यानी कि अक्टूबर नवंबर में बोते हैं और मार्च अप्रैल के आसपास उसको काट लेते होंगे।
जी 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 जी।
जी।
तो इसमें जैसे गेहूँ है आपकी, और गेहूँ के साथ हम चना, मटर, तो ये फ़सलें ऐसी हैं, इसीलिए सर्दियों में ये भी कहा जाता है कि ये सेहत बनाने का सीज़न होता है, मौसम होता है।
गेहूँ, चना, मटर। जी।
इस समय बहुत यातत बहुत मात्रा में मूंगफली होती है।
हम्म। मूंगफली भी होती है इसमें। जी।
सर्दी में जब हमें गर्मी चाहिए होती है तो मूंगफली आ जाती है,
जी।
मूंगफली आ जाती है।
गाजर आ जाती है।
जी।
तो इस तरह की ये बहुत सी चीज़ें सर्दियों में, यानी कि रबी की फ़सल में।
जी। सर्दियों में उपयोग की जाने वाली फ़सलें होती हैं इस, इस समय पर।
हाँ, ये प्राकृतिक रूप से हम लोगों को उपलब्ध प्रकृति ने कराई है कि सर्दी से इसमें बचने के भी गुण है।
हो जाती हैं। जी।
सरसों का साग आ जाता है, चने का साग होता है,
जी।
जी।
तो ये सब सेहत बनाने वाला मौसम इसीलिए सर्दियों को कहते हैं।
जी।
तो ये सब रबी की फ़सल में आता है।
जी।
इसके बाद आता है जायद।
जायद की फ़सल।
तो उस समय ग्रीष्म ऋतु शुरू हो चुकी होती है, गर्मी पड़ने लगती है, फिर धीरे धीरे लू भी चलने लगती है।
लू चलने लगती है। जी।
तो प्रकृति का अनुपम उपहार है कि अब उस समय हमें ऐसी चीज़ें चाहिए जिसमें कि लू से और गर्मी से बचने के उपाय हों, बचाव हो सके।
बचाव हो सके उन फ़सलों को लिया जाए।
हाँ, और शरीर में पानी की कमी ना होने पाए तो इस तरह के फ़सलें निकले जिससे हमें उनको खाने से शरीर में पानी की भी पूर्ति होती रहे।
जी।
जी जी।
जैसे तरबूज,
जी।
खरबूजा।
खरबूजा, ककड़ी।
हाँ, खरबूजा, खीरा, ककड़ी, और इसी समय लौकी भी आती है, तरोई, भिंडी, ये सब जायद की फ़सलों में हमें मिलता है।
ककड़ी खीरा लौकी है। जी जी जी।
और ये देखिए प्रकृति का बिल्कुल कितना बढ़िया व्यवस्था है ये।
अच्छा जहाँ पर सर्दी ज़्यादा होती है वहाँ पर ये फ़सलें तो ये तो ये फ़सलों का चक्र जो है वो तो नहीं होता हो पाता होगा।
अब जैसे बहुत से देश हैं जहाँ पर जैसे यूरोप हो गया, वहाँ पे बर्फ़ ही गिरती रहती है हमेशा, तो ये हाँ चल ही नहीं पाएगा।
हाँ सर्दी ज़्यादा पड़ती है। जी। ये फ़सल चक्र चलेगा ही नहीं वहाँ पर। जी।
तो यही हमने बताया ना, जैसे हम लोग उत्तर प्रदेश के निवासी हैं और उत्तर प्रदेश का हम लोग निवासी हैं, ये हमारा सौभाग्य है जहाँ पर कि हर प्रकार की फ़सलें, हर प्रकार का मौसम और प्रकृति का वरदान उत्तर प्रदेश को प्राप्त है और हम लोग उसके निवासी हैं।
जी। जी। जी।
ये हमारा सौभाग्य है कि हम लोगों को
सौभाग्य। जैसे सर्वेश भैया जैसे राजस्थान है वहाँ पर पेड़ आ, जैसे गेहूँ है धान है ये सब वहाँ क्या हो पाता है? कम मात्रा में होता होगा?
ये राजस्थान का कुछ प्रदेश है जहाँ पे पानी मिल जाता है, तो वहाँ पर तो धान वगैरह हो पाता है, नहीं तो ये सब हम लोग उत्तर प्रदेश और पंजाब वासी इसको सप्लाई करते हैं, वहाँ भेजते हैं।
जी। हम्म। हाँ वो ये उत्तर प्रदेश के समानता जो पेड़ होते हैं वो वहाँ पर नहीं पाए जाते होंगे।
नहीं, वहाँ नहीं पाए जाते क्योंकि वहाँ पे पानी की बहुत कमी है।
पानी की कमी होती है जी।
और यहाँ पे चूँकि हर प्रकार के मौसम है, हर हर प्रकार की फ़सलें से तीन प्रकार से हमने इनको भागों में बांटा भी है, तो इसीलिए उत्तर प्रदेश की जो भाग्य है वो सभी जगह प्राप्त नहीं हो पाता।
जी जी। अच्छा जायद की फ़सल में जो अनाज पैदा होता है वो क्या है?
जायद की फसल में अनाज थोड़ा सा कम होता है, इसमें मूंग वूंग उसमें हम लोग उगाने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ जो संवर्धित किस्में हैं वो जायद में उपजाने की कोशिश हो रही है, क्योंकि इसमें गर्मी बहुत रहती है और पानी कम मिल पाता है।
जी। जी। अच्छा। हरी सब्जियों पर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है।
इसीलिए जो प्रकृति ने जो व्यवस्था की, जैसे तरबूजा हुआ, तरबूज हुआ, खरबूजा हुआ, खीरा, ककड़ी, इस तरह की फसलें ज़्यादा उगाई जाती हैं।
जी। जिससे हम लोगों को पानी मिल सके।
हाँ, शरीर में पानी की कमी ना हो पाए और प्राकृतिक संतुलन बना रहे, इस हिसाब से इसमें सारी व्यवस्थाएं होती हैं।
अच्छा।
इसके अलावा बेटा, जैसे हम लोग फसल चक्र का महत्व यह भी है कि जब खेत की उर्वरा शक्ति को भी थोड़ा सा इससे सपोर्ट मिलता है, इसको सहायता मिलती है।
जी।
क्योंकि होता क्या है, एक ही फसल अगर हम बार बार किसी खेत में लगाएं तो उसकी उर्वरा शक्ति कमजोर हो जाती है, धीरे धीरे फिर फसल में कमी आने लगती है।
जी। जी।
अगर हम लगातार गेहूं ही बोते जाएं तो पहले तो होगा नहीं, और अगर होगा तो फिर बहुत कम मात्रा में होता है।
धीरे धीरे कम होता चला जाएगा।
इसीलिए एक सर्कुलेशन बना दिया है, एक व्यवस्था बनाई गई है कि हम ये बोएंगे, गेहूं बोएंगे, उसके बाद फिर धान बोएंगे, फिर उसमें ये तरबूज अरबूज लगा देंगे, फिर उसमें इसका वो जो डाल वाल रहती हैं, पत्तियां रहती हैं, उसी में गिर जाती हैं, तो उसमें उसकी उर्वरा शक्ति लगातार बढ़ती रहती है।
धान बोएँगे। हाँ। इसलिए चक्र का
इसी का नाम फसल चक्र दे दिया गया कि हम इस प्रकार से उसमें फसलें लगाएं कि हमारी फसलें अच्छी और होती जाएं और
फसल चक्र की बारह मास लेते रहे हम लोग फ़सलों को।
बारह मास लेते रहें और फसल का जो जिसमें हम उगा रहे हैं, जिस खेत में उगा रहे हैं, उस फसल को उगाने वाले खेत की उर्वरा शक्ति कमजोर ना होने पाए।
जी। जी।
तो बच्चों, इस प्रकार आपने देखा कि किस प्रकार फसल चक्र हमारे लिए बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी।
और फसल चक्र का अगर हम प्रयोग करें तो हम सदैव सर्वदा अच्छी फसलों को प्राप्त करते रहेंगे और अपना स्वास्थ्य लाभ तो करेंगे ही, साथ में अपने प्रदेश और देश के लिए भी हम अन्न उपजा
जी।
लोग
सकेंगे।
जी।
इसी के साथ आप लोग फिर से इस पे जब भी खेतों को देखिएगा तो इस पे विचार करिएगा।
आप लोगों को याद आ जाएगा कौन सी फ़सल है, क्या होता है यहाँ पर ना।
जी,
जी, जी।
बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत सरेश भैया, आपने बच्चों को अच्छी अच्छी जानकारी दी।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।